तो भाई Copy Checking को लेकर के सीबीएसई की तरफ से एक बहुत ही लेटेस्ट ऑफिशियल स्टेटमेंट सामने निकल करके आया है। बहुत बड़ा गुड न्यूज, बिगेस्ट सरप्राइज अब तक का, जिसको सुन करके तुम लोग खुशी से उछल पड़ोगे। लेकिन आज मैं कुछ ऐसी चीजों को भी लूंगा जो कि तुम्हारे मन में उथल पुथल मचा रखा है जिसने, और जिसके वजह से तुम लोग बहुत ज्यादा टेंशन हो, और जो कि यार मैं बिल्कुल नहीं चाहता हूं कि मेरे बच्चे, मेरे प्यारे बच्चे जो हैं वो मतलब टेंशन से गुजरे, ठीक है। और इसी वजह से हर दिन मैं जब कॉपी चेक करके वापस लौटता हूं अपने घर, लंबी जर्नी के बाद में बिना कुछ और दूसरा काम किए, चाय वाय पिए, कुछ भी किए, मैं सीधा वीडियो बनाने आ जाता हूं कि भाई तुम लोगों को मैं शांति, रिलैक्स जो है वो दे सकूं, ठीक है। तो आज की शुरुआत हम करेंगे काफी एक इंटरेस्टिंग कुछ चीजों से, जिसको मैं तुम लोगों को दिखाना चाहता हूं। और भाई ये तुम्हारे सवाल हैं, ठीक है, तो तुम में से किसी के मन में भी हो सकते हैं, ठीक है। तो बिगेस्ट सरप्राइज क्या है वो भी बात करेंगे, और आज कुछ चीजों को ले लेते हैं। लेकिन आगे बढ़े इससे पहले जल्दी से कर लो यूट्यूब पर सबसे ऑथेंटिक अपडेट देने वाला चैनल, ये चैनल, तो जल्दी से सब्सक्राइब करो और साथ साथ में वीडियो को लाइक करो, भूल जाते हो अभी लाइक करो। और please once again I am telling you all कि यार अपने नाइन्थ टेंथ वाले जूनियर्स को तुम्हें बताना है कि यहां इस चैनल को ज्वाइन करना है, क्योंकि यहां पे मैं अब उन्हें गाइडेंस देने वाला हूं जैसा कि मैंने तुम्हें दिया था, ठीक है। तो कर दोगे कमेंट, कमेंट में लिख दो सर हम लोग हेल्प करेंगे और अपने जूनियर्स को लाएंगे, ठीक है। ओके, अब यहां देखो कुछ कमेंट्स हैं जिसने मुझे बेचैन कर रखा है। मैंने कल तुम्हें बताया था यार Copy Checking में एक बड़ा इशू सामने निकल करके आ रहा है। सब कुछ ठीक है, एवरीथिंग is fine, इतने दिनों से मैं Copy Checking पे जा रहा हूं, सब कुछ ठीक है, लेकिन एक गड़बड़ नजर आ रहा है जहां पे बच्चे एक नहीं दो तरह की गलतियां कर रहे हैं। कौन सी गलतियां? पहला जो कल मेरे साथ भी हुआ कि भाई पैसे मिल गए, कॉपी के अंदर में दो सौ रुपए रखा हुआ था, और मैंने कल भी बताया कि इसे गलतफहमी में मत रहना कि कोई टीचर अपने पॉकेट के अंदर घुसा लेगा दो सौ पाँच सौ को। चारों तरफ सीसीटीवी कैमरा होता है, हम अपने मोबाइल तक को ऑपरेट नहीं कर सकते। Copy Checking पूरे नौ बजे से लेकर के पाँच बजे के दौरान, सिवाय जो इंटरवल होता है, जो टिफिन टाइम होता है, लंच आवर, उसको छोड़ करके बाद बाकी हम नहीं यूज कर सकते। तो वो जो पैसे निकलते हैं सबमिट होता है, बल्कि वैसे स्टूडेंट्स पे एक्शन होता है। पहला तो वो टाइप के स्टूडेंट गलत है, और आज भी मेरे साथ में ये वाला हुआ, वापस हुआ, ठीक है। पता नहीं ये क्यों कर रहे हो, क्योंकि करना मतलब मुसीबत को बुलावा देना। दूसरा ये कि भाई बच्चे लिख दे रहे हैं कॉपी में भर भर के कि प्लीज मुझे पास कर देना, एक्स वाई जेड तरह के, इस तरह के कमेंट्स बहुत सारे जो अदर टीचर्स हैं उन्होंने कंप्लेन किया। मुझे अभी तक ऐसा कॉपी नहीं मिला है, लेकिन ऐसे कमेंट हमारे चैनल में आ गए हैं, ठीक है। मैं तुम्हारे साथ में कुछ चीजें शेयर करना चाहता हूं, ये सारी चीजों को शेयर करेंगे, इनमें से काफी सारे सवाल तुम्हारे भी होंगे। लेकिन उससे पहले मैं इन प्यारे प्यारे बच्चों को बहुत सारा प्यार बांटना चाहता हूं, ठीक है। आ, इनका ईमेल आईडी जो भी है, यूजर आईडी, उसको मैंने छुपाया हुआ है, लेकिन यहां देखो, यहां पे एक बच्चे ने कमेंट किया है कि सर एक आप ही हो बस सर मोटिवेट करते हैं, बाकी सब तो जान के पीछे पड़े हैं। ये इनका एक बहुत प्यारा सा कमेंट। एक बच्चे ने लिखा sir you are brilliant teacher in the world, thanks for all the love and support. और तीसरे बच्चे ने जो लिखा उसने तो दिल छू लिया कि sir we will pass because you are with us. Sir एक काइंड रिक्वेस्ट, यहां मुझे सबसे अच्छा लगा कि चलो भाई मैं साथ हूं इसलिए बच्चे पास हो रहे हैं, ये तो खैर है ही है, बट सर एक kind request, please tell syllabus of class 11, it will help a lot while selecting stream. Yes, ये हुई बात, ये हुआ सारा प्यार। और जैसा मैंने लिखा भी, यस I will, मैं करूंगा कि अभी टेंथ का रिजल्ट आने में टाइम है, जिसमें सारे बच्चे कह रहे हैं कि सर आप जो गाइडेंस दिए हो उसके वजह से हम लोग लाएंगे मार्क्स, लेकिन 11th का सिलेबस अभी से सर्च आउट करना शुरू कर दिए। ये हुई मेरे प्यारे बच्चों की पहचान, ठीक है। तो इन सारे प्यारों के लिए और इस तरह के ढेरों हजारों कमेंट्स के लिए तुम लोगों को मेरी तरफ से भी बहुत सारा प्यार। लेकिन यहां पे अब देखो, यहां पे कुछ इश्यूज सामने निकल करके आ रहे हैं। मैं नीचे से शुरू करता हूं। इस एक बच्चे ने लिखा, sir please help, today I left 2 questions of 3 marks which I thought was for visually impaired students, please raise voice sir. देखो बच्चा, यहां पे मैंने कमेंट तो लिख दिया कि डरो मत, आप अच्छा स्कोर करोगे, बट यहां इस बच्चे ने क्या किया है, ये सोच करके 2 क्वेश्चंस को छोड़ दिया जिसको कि मतलब इनको आंसर देना चाहिए था। इन्होंने सोचा कि भाई विजुअली इंपेयर्ड जो लोग बच्चे होते हैं उनके लिए वो क्वेश्चंस हैं। इसी वजह से देखो बच्चा, मैं कहता हूं कि जो भी तुमने, जो तुम अटेम्प्ट कर रहे हो, class 10 वालों का तो चलो एग्जाम खत्म हुआ, ट्वेल्थ वाले बच्चे अभी भी दे रहे हैं, उनके लिए ये सीख है कि भाई पहले इंस्ट्रक्शंस को पढ़ लो, ठीक है। खैर यहाँ पे सवाल सिर्फ 3 3 6 मार्क्स का था, तो hope for the best, everything will be fine, तो डरो मत, चिंता मत करो। अब यहां से एक कमेंट लेते हैं, सर मैंने सारा पेपर इकोनॉमिक्स का अटेम्प्ट किया है, 4 क्वेश्चन मेरे गलत हैं और बाकी मैंने बनाकर लिख करके आया हूं, क्या मैं अच्छे मार्क्स से पास हो जाऊंगा, प्लीज टेंशन हो रही है। बेटा देखो, पहली बात तो ये कि 4 क्वेश्चन गलत हैं, ये आपने फाइंड आउट कर लिया, बाद बाकी क्वेश्चन सही है, इसका मतलब आप 4 गलत हैं, इसका मतलब बाद बाकी सही है, बाद बाकी सही है। और आपने यहाँ एक बड़ा अच्छा बात लिखा कि इस बच्चे ने कि भाई आंसर को मैं बना करके लिख कर आया हूं, यानी कि उससे रिलेटेड टॉपिक से रिलेटेड आप लिख कर आए हो, definitely you will get a great marks. ये मैं अपने टीचिंग एक्सपीरियंस के आधार पर कह रहा हूं, तुम लोग बहुत शानदार मार्क्स उठाओगे, इसके लिए चिंता नहीं करना। अब यहाँ पे इस बच्चे का कमेंट लेते हैं, सर मुझे बहुत डर लग रहा है, ट्वेल्थ में हूं, क्या करूं, क्या पास हो जाऊंगा, मैंने क्वेश्चंस, क्वेश्चंस उतार दिया है। अब ये एक बड़ा इशू निकल करके मेरे सामने में आया कि भैया ये क्या कर दिया इस बच्चे ने, हाँ, कि क्वेश्चन ही उतार दिया। अब ये क्वेश्चन उतार दिया तो ये गड़बड़ी है, क्योंकि सिर्फ क्वेश्चन उतारना आपके मार्क्स पाने की गारंटी नहीं देता। मैं बार-बार कह रहा हूं भैया, बाद में ऐसा हाथ जोड़ के कह रहा हूं, देखो कि बाद में ऐसा नहीं कहना कि विशाल सर ने कहा था सब पास हो जाएंगे। विशाल सर ने पास उनके लिए कहा था कि जिन्होंने अपने कॉपी में आंसर को लिखा है, भले ही रेलेवेंट लिखा है, कुछ भी लिखा है, लेकिन क्वेश्चन को ही उतार दिया, नहीं चलेगा।
क्या अगर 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 मतलब कुछ भी अंट संट लिख दिया, पास कर दो नहीं तो मैं फेल हो जाऊंगा, मेरे मम्मी पापा को हार्ट अटैक आ जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, ये अंट संट बातों से टीचर इंप्रेस नहीं होता और उल्टा गुस्सा आता है कि एक तो गलती किया ऊपर से उल्टे सीधे ढंग, इससे अच्छा कुछ लिख कर आ जाता। तो ये गलती तो हुई है बेटा, ठीक है। और एक यहाँ बच्चे ने एक सवाल पूछा है कि सर क्लास ट्वेल्थ में मैथ्स में क्या ग्रेस मार्किंग मिलेगा और कितने की मिलेगी? ग्रेस मार्किंग मिलेगा, सबको मिलेगा, इशू नहीं है। और यहाँ पे एक बच्चे ने लिखा है सर अगर मैंने फाइव आउट ऑफ सिक्स क्वेश्चन में छह क्वेश्चंस का ही आंसर लिख दिया है, मतलब कितना क्वेश्चन था, छह क्वेश्चन थे, करना कितना था, पांच करने थे, कर बना कितना दिया, छह का छह बना दिया, ठीक है। तो एक गलती तो हुई है, इंस्ट्रक्शंस ना फॉलो करने की गलती, छह का छह बना दिया और मैंने फोर्थ क्वेश्चन, मेरा फोर्थ क्वेश्चन गलत है, बाकी सब सही है, तो क्या फोर्थ को एक्स्ट्रा कंसिडर किया जा सकता है? मतलब मैं समझाता हूं ये इस बच्चे का प्रॉब्लम क्या है। छह क्वेश्चन थे, पांच बनाने थे, बनाया कितना, छह का छह। अब पता चला घर जाकर के कि चौथा वाला जो क्वेश्चन है वो हो गया गलत, तो इनका कहना है कि भाई इसको लेफ्ट ओवर क्वेश्चन में काउंट किया जा सकता है क्या? जवाब है बच्चा, शायद तुम भी जानते हो, entirely depends on teachers mercy. Teacher के दया पे यह निर्भर करता है। अगर टीचर ने इसे लाइटली लाइट हार्टेड ले लिया, खुले दिल से ले लिया, तो तुमको मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है। अब यहां पे भैया मेरे, अब जो मैं बात कह रहा हूं वो टू द पॉइंट की बात कह रहा हूं। अब यहां आ जाओ गुड न्यूज पे, खुशखबरी पे, ठीक है। यहां पे देखो बहुत सारे बच्चों को यूट्यूबर्स ने अलग-अलग बातें कह करके घुमा फिरा दिया है कि यार जो रिजल्ट है ना वो इलेक्शन से पहले आ जाएगा, तो इसकी वजह से कॉपी बहुत फास्ट चेक हो रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। तो भैया देखो सीबीएसई ने क्या कह रखा है। हाँ, पहला बात, ऐन मौके पे इलेक्शन आचार संहिता लागू होने से ठीक पहले ये एक बड़ा फेर बदल किया गया, जिसमें कि सीबीएसई के जो चेयरपर्सन हैं उनको चेंज किया गया और तेज तर्रार बिहार कैडर के 1996 बैच के आईएएस राहुल सिंह को ले आया गया। क्यों लाया गया, खुद सोच के देखो। और जो ये कह रहे हैं ना कि रिजल्ट अच्छा नहीं आने वाला है, बच्चों मैं एक बात बता दे रहा हूं, रिजल्ट बहुत शानदार निकलने वाला है, सिर्फ उन्हीं को प्रॉब्लम होगा। आई रिपीट, इस यहां से आप मेरे बात को ध्यान से सुनना, वही बच्चे परेशानी में आएंगे या वही बच्चे फेल होंगे, मैं खुल के बोल दे रहा हूं, जिन्होंने कॉपी में कुछ नहीं लिखा, क्वेश्चंस को अटेम्प्ट ही नहीं किया, खाली पन्ना छोड़ दिया, अंट संट लिख दिया, पैसे वैसे डाल दिए, वो बच्चे फेल होने वाले हैं, उसको मैं भी कुछ नहीं कर सकता। जैसे कल एक बच्चा का पैसा निकला मेरे कॉपी में, वो गड़बड़ था, आज एक बच्चे के कॉपी में पैसा निकला, वो ग-, दोनों केसेस गड़बड़ थे। तो उस जगह पे जो मैं बच्चा को नंबर दे सकता था, हमारे सुपरवाइजर सर जो मौजूद थे, एग्जाम सेंटर सुपरवाइजर सर, उनको मैंने अपडेट दिया और उसके बाद में उन्होंने साफ-साफ कहा, सर इस बच्चे को इस पर्टिकुलर क्वेश्चन पे आप मार्क्स नहीं देंगे, ठीक है, आपको कुछ भी नहीं देना है, एक दो नंबर भी नहीं देना है। अब उस बच्चे के साथ क्या हुआ, फेल हुआ, पास हुआ, क्या हुआ, मैं वो डिस्कस नहीं करना चाहता, क्योंकि पास तो है लेकिन मार्क्स थोड़े से कम हो गए, क्योंकि टीचर इंप्रेशन जो है वो गड़बड़ हो जाता है। कैसे गड़बड़ हो जाता है मैं आगे भी बता दे रहा हूं। अब क्योंकि उसके पैसे निकल गए कॉपी के अंदर से, तो वो कॉपी जो है वो सुपरवाइजर सर ने सामने में अपने सुपरवाइजरी में कॉपी को चेकिंग करवाया मुझसे।
तो बताओ मैं क्या करता? अब तुम ही लोग बताओ इसमें मेरी कोई गलती है क्या? हालांकि वो स्टूडेंट पास है, ठीक है, मेरा रिकॉर्ड ब्रेक नहीं हुआ है, वो स्टूडेंट पास है। तो सीबीएसई का सबसे बड़ा सरप्राइज ये है कि मॉडरेशन पॉलिसी हो, ग्रेस मार्क्स हो, बोनस मार्क्स हो, ये चीजें लग रही हैं और इस बार का रिजल्ट शानदार आने वाला है, क्योंकि क्योंकि ये अभी न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो आई है उसके शुरू होने के लास्ट वाला एग्जाम है, तो इस पे अच्छा करना ही होगा सीबीएसई को, ठीक है। तो चिंता फिक्र कुछ नहीं, रिजल्ट बहुत शानदार आएगा, परेशान बिल्कुल नहीं होना। वीडियो को लाइक नहीं किया तो जरूर करना और अपने जूनियर्स को बताना बिल्कुल नहीं भूलना कि यहाँ पे मैं लेकर आ गया हूं उनके लिए सारे कंटेंट्स, तो सब्सक्राइब जल्दी करने बोलो, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।